जय हिंद, जय भारत। मेरा नाम विपिन कुमार और आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel perfect classes Noorpur पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज का बहुत शानदार सेशन स्टार्ट होने वाला है। तो आज से प्रत्येक दिन 10 बजे अपन जीएस के महत्वपूर्ण टॉपिक जो है यहाँ पर करा करेंगे और ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक करेंगे जिससे कि आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और जो टॉपिक करेंगे उसे पूरा क्लियर करेंगे, चाहे आपका एग्जाम सिपाही का हो, एसआई का हो, सीजीएल इंस्पेक्टर का हो, पीसीएस का हो, आरओ का हो, एआरओ का हो या आपका एग्जाम IAS का हो। इस टॉपिक से यदि क्वेश्चन आया तो वो 100% जो है आप उसको करके आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का शानदार सेशन। मेरे प्यारे बच्चों, आज का अपना टॉपिक है आठवीं अनुसूची व राजभाषा। ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे हर एक एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। तो आठवीं अनुसूची व राजभाषा एक एक करके हर एक बात को यहां पर क्लियर करेंगे, अच्छे से समझेंगे और जो महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं वो भी मैं आपको जो है क्लास के एंड में कराऊंगा। देखिए, तो आज हम बात कर रहे हैं आठवीं अनुसूची की। जो आठवीं अनुसूची है इसके बारे में जो है आज अपन चर्चा करेंगे। अगर अपन आठवीं अनुसूची की बात करें तो हम ये जानते हैं कि आठवीं अनुसूची का जो संबंध है वो संबंध किससे है? भाषा से है। आठवीं अनुसूची का जो संबंध है मेरे प्यारे बच्चों वो संबंध किससे है? भाषा से है। यदि हम मूल रूप से संविधान में देखें, यदि हम मूल रूप से संविधान में देखें तो इसमें चौदह भाषाएं हुआ करती थी। इसमें जो थी वो कितनी भाषाएं थी? चौदह भाषाएं थी। परंतु यदि अपन वर्तमान में बात करें, परंतु यदि अपन वर्तमान में बात करें तो वर्तमान में जो है मेरे प्यारे बच्चों इसमें भाषाएं होती हैं बाईस। इसमें भाषाएं कितनी होती हैं? बाईस। इसका मतलब ये जरूर है कि इसमें आठ भाषाओं को जोड़ा गया है और हम अच्छे से जानते हैं कि संविधान में जो भी जोड़ा जाता है या संविधान से जो हटाया जाता है उसके लिए आपको संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। संविधान में संशोधन के द्वारा ही कोई चीज उसमें जोड़ी जा सकती है और संविधान में संशोधन के द्वारा ही उसमें से कोई चीज जो है समाप्त की जा सकती है। तो इसके लिए हमने क्या किया, हमने संविधान में संशोधन किया, क्योंकि सबसे पहले आठवीं अनुसूची में हमारे द्वारा जो भाषा जोड़ी गई मेरे प्यारे बच्चों वो सिंधी भाषा थी। सबसे पहले जो जोड़ी गई वो कौन सी भाषा थी? सिंधी भाषा थी। और सिंधी भाषा को हमने जिस संशोधन के द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा वो संशोधन था इक्कीसवां, इक्कीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, इक्कीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, संविधान संशोधन अधिनियम। तो इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा हमने जो है।
उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा जो है सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में जोड़ दिया। तो भाषाएं कितनी हो गई? पंद्रह हो गई। इसके बाद हमने तीन भाषाओं को और जोड़ा, जिसमें से थी एक नेपाली, दूसरी थी मणिपुरी, मणिपुरी और तीसरी थी कोंकणी। तो इन भाषाओं को जो है हमने और संविधान में जोड़ा और इसके लिए हमने जो संशोधन किया वो इकहत्तरवां था। इकहत्तरवां संविधान संशोधन था जो उन्नीस सौ बयानवे में हुआ और इस संशोधन के द्वारा जो है तीन भाषाएं आठवीं अनुसूची में और जोड़ दी गई। तो अब कितनी भाषाएं हो गई? अब भाषाएं हो गई अठारह। इसके बाद चार भाषाओं को और आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया और जिन चार भाषाओं को और आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया उनमें थी एक भाषा मैथिली, उनमें एक भाषा थी मेरे प्यारे बच्चों मैथिली, एक थी संथाली और एक थी बोडो और एक थी डोगरी। तो चार भाषाओं को और जोड़ा गया और इन चार भाषाओं को जिस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया मेरे प्यारे बच्चों, वो संविधान संशोधन था आपका बयानवे, बानवे संविधान संशोधन था और ये संशोधन हुआ दो हज़ार तीन में और इसके द्वारा जो है साहब चार भाषाओं को और जोड़ दिया गया। इस प्रकार से आठवीं अनुसूची में जो भाषाएं हो गई वो कितनी हो गई आपकी? बाईस भाषाएं हो गई। तो मैंने आपको बताया कि जो आठवीं अनुसूची है, मैंने आपको बताया मेरे प्यारे बच्चे, जो आठवीं अनुसूची है इसका संबंध जो है वो भाषा से है। मूल रूप से इसमें संविधान में जो थी वो चौदह भाषाएं थीं, परंतु वर्तमान में इनकी संख्या जो है वो कितनी है? बाईस भाषाएं हैं इसमें। पहले चौदह हुआ करती थी, अब बाईस भाषाएं हैं। तो सबसे पहले इसमें जो हमने भाषा जोड़ी वो सिंधी भाषा जोड़ी और सिंधी भाषा को जिस संविधान संशोधन के द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया वह संशोधन था हमारा इक्कीसवां और इक्कीसवें संशोधन के द्वारा सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। इक्कीसवां जो संशोधन हुआ ये उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। इसके बाद हमने तीन भाषाओं को आठवीं अनुसूची में और जोड़ा, जिसमें से एक थी नेपाली, एक थी मणिपुरी और एक थी कोंकणी, और इनको हमने इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के द्वारा जो है आठवीं अनुसूची में जोड़ दिया। इसके बाद संविधान में एक और संशोधन हुआ और संशोधन था बयानवा, दो हज़ार तीन में यह संशोधन हुआ और इसके द्वारा जो है चार भाषाओं को और जोड़ दिया गया। एक थी मैथिली, एक थी संथाली, एक थी बो, बोडो बोडो और एक क्या थी आपकी डोगरी। तो चार भाषाओं को जो है मेरे प्यारे बच्चों उसमें और जोड़ दिया गया। अब अपन बात करेंगे कि 2000 जो 11 की जनगणना थी, 2011 की जनगणना, बहुत महत्वपूर्ण बातें जो हैं अब आप अपन करने वाले हैं। ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे एग्जाम में आपके जो है बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और इसके बारे में जो है हमें ज़्यादा जानकारी नहीं होती है, तो आज बहुत डीपली तरीके से जो है इसका अध्ययन करेंगे। तो 2011 की जनगणना की यदि हम बात करें तो 2011 की जनगणना क्या कहती है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जो कुल प्रमुख भाषाएं बताई गई, जो प्रमुख भाषाएं बताई गई 2011 की जनगणना के अनुसार जो प्रमुख भाषाएं बताई गई मेरे प्यारे बच्चों 2011 की जनगणना में वो बताई गई थी आपकी 121। मतलब 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जो प्रमुख भाषाएं बताई गई वो कितनी बताई गई? 121 भाषाएं बताई गई। जो 121 भाषाएं बताई गई थी इन भाषाओं को दो भागों में बांटा गया। इन भाषाओं को जो है मेरे प्यारे बच्चों दो भागों दो भागों में बांटा गया। एक अनुसूचित भाषाएं, एक थी अनुसूचित भाषाएं और एक थी मेरे प्यारे बच्चों गैर अनुसूचित भाषाएं। एक थी आपकी गैर अनुसूचित भाषाएं, गैर अनुसूचित भाषाएं। जो अनुसूचित भाषाएं थीं इनमें किनको सम्मिलित किया गया? तो जो आठवीं अनुसूची है हमारी, जो आठवीं अनुसूची है और उस आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं, उस आठवीं अनुसूची में मेरे प्यारे बच्चों जो 22 भाषाएं हैं उन 22 भाषाओं को जो है अनुसूचित भाषाएं जो है बताया गया है 2011 की जनगणना में। और इसके अलावा जो अन्य भाषाएं थी उनको जो है क्या बताया गया है? उनको बताया गया है गैर अनुसूचित भाषाएं। तो मैंने आपको बताया कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जो प्रमुख भाषाएं बताई गई वो बताई गई 121 और 121 भाषाओं को दो भागों में विभाजित किया गया, एक अनुसूचित भाषाएं और दूसरी मेरे प्यारे बच्चों गैर अनुसूचित भाषाएं। जो अनुसूचित भाषाएं हैं इसमें आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं इनको अनुसूचित भाषाओं में सम्मिलित किया गया है और जो आपकी अन्य भाषा है मतलब 22 के अलावा जो भाषाएं बची वो कैसी हैं? गैर अनुसूचित भाषाएं हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात मैं बता दूं कि भारत की जो कुल आबादी है, भारत की कुल आबादी का, भारत की कुल आबादी का भारत की कुल आबादी का छियानवे दशमलव सात एक प्रतिशत जो लोग हैं वो अनुसूचित भाषाओं को अपनी मातृभाषाओं के रूप में प्रयोग करते हैं। मतलब भारत की जितनी भी आबादी है उस भारत की कुल आबादी का छियानवे दशमलव सात एक प्रतिशत जो भाग है वो जो आठवीं अनुसूची में आपकी 22 भाषाएं हैं उन भाषाओं को मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है, जबकि भारत की कुल आबादी का, जबकि भारत की कुल आबादी का, जबकि भारत की कुल आबादी का तीन दशमलव दो नौ प्रतिशत भाग जो है गैर अनुसूचित भाषाओं को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है। मतलब कुल आबादी का छियानवे दशमलव सात एक प्रतिशत भाग जो है वो आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं उनमें से भाष-, उन भाषाओं को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है, जबकि कुल आबादी का मात्र तीन दशमलव दो नौ प्रतिशत भाग जो है वो गैर अनुसूचित भाषाओं को अपनी मातृभाषाओं के रूप में प्रयोग करता है। यदि हम देखें कि गैर अनुसूचित कौन सी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है, सर्वाधिक, सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा, सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा, मैंने आपको बताया कि गैर अनुसूचित भाषाओं में से वह कौन सी भाषा है जो सबसे ज्यादा बोली जाती है, तो मेरे प्यारे बच्चों वो भीली भाषा है। वो आपकी जो है वो भीली भाषा है। मध्य प्रदेश महाराष्ट्र राज्यों में जो है वहां के आदिवासी जो लोग हैं उनके द्वारा ये बोली जाती है। दूसरे नंबर पर जो आती है वो गोंडी आती है। दूसरे नंबर पर जो आती है वो गोंडी आती है। मतलब ये दो ऐसी भाषाएं हैं गैर अनुसूचित, मतलब अनुसूचित नहीं गैर अनुसूचित, जो सर्वाधिक बोली जाती हैं। एक तो भीली भाषा है और दूसरी क्या है, गोंडी भाषा है। पर यदि बात हम अनुसूचित भाषाओं की करें, यदि बात हम अनुसूचित भाषाओं की बात करें, अनुसूचित भाषाओं की बात करें, तो मैंने आपको बता दिया कि गैर अनुसूचित भाषाएं जो हैं वो तो तीन दशमलव दो नौ प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती हैं, जबकि जो अनुसूचित भाषाएं हैं वो छियानवे दशमलव सात एक प्रतिशत लोगों के द्वारा मातृभाषा के रूप में बोली जाती हैं। तो इसमें जो ये बाईस भाषाएं हैं, इसमें जो बाईस भाषाएं हैं, इसमें जो बाईस भाषाएं हैं अनुसूचित भाषाओं को जिनको दर्जा मिला हुआ है आठवीं अनुसूची में, इनमें सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषाएं जो हैं, इनमें सर्वाधिक, जो सर्वाधिक बोली जाने वाली हैं, बोली जाने वाली हैं मेरे प्यारे बच्चों, उसमें पहले नंबर पर आती है हिंदी, पहले नंबर पर आती है हिंदी, दूसरे नंबर पर आती है बांग्ला, तीसरे नंबर पर आती है मराठी। पहले नंबर पर आती है हिंदी, दूसरे नंबर पर आती है बांग्ला, तीसरे नंबर पर आती है मराठी और मेरे प्यारे बच्चों चौथे नंबर पर आती है तेलुगु। कौन सी आती है? तेलुगु आती है। कौन सी आती है? तेलुगु आती है। यदि हम हिंदी भाषा की बात करें तो भारत की तैतालीस दशमलव छह तीन प्रतिशत आबादी के द्वारा जो है हिंदी को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग किया जाता है। यदि हम बांग्ला भाषा की बात करें तो भारत की आठ दशमलव जीरो तीन प्रतिशत आबादी के द्वारा जो है बांग्ला भाषा को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग किया जाता है। और यदि हम बात करें मराठी भाषा की तो मेरे प्यारे बच्चों छह दशमलव आठ सिक्स एट सिक्स प्रतिशत आबादी के द्वारा जो है मराठी भाषा को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग किया जाता है, जबकि छह दशमलव सात जीरो प्रतिशत आबादी के द्वारा जो है तेलुगु भाषा को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग किया जाता है। हम देखें सबसे कम बोली जाने वाली, सबसे कम बोली जाने वाली भाषाएं, मतलब आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं उन 22 भाषाओं में से जो सबसे ज्यादा बोली जाती है वो नंबर एक पर हिंदी आती है, दूसरे पर बांग्ला आती है, तीसरे पर मराठी आती है और चौथे पर तेलुगु आती है। पर इन 22 भाषाओं में से सबसे कम भाषा कौन सी बोली जाती है? तो मेरे प्यारे बच्चों इसमें जो पहले नंबर पर आती है वो संस्कृत आती है। क्या आती है? संस्कृत आती है। और आप ये बात जानते ही हैं कि वर्तमान में संस्कृत जो है भारत के किसी भी राज्य के लोगों के द्वारा मातृभाषा के रूप में इसका प्रयोग अब नहीं किया जाता है। तो नगण्य है, नगण्य है, मतलब अब जो है मतलब लगभग बोली ही नहीं जाती संस्कृत मातृभाषा के रूप में। दूसरी आती है आपकी बोडो, बोडो आती है। और मेरे प्यारे बच्चों जो बोडो है वो जीरो दशमलव एक दो प्रतिशत लोगों के द्वारा ही बोली जाती है। तीसरे नंबर पर मणिपुरी आती है।
तीसरे नंबर पर मणिपुरी आती है, जो लगभग जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है। और चौथे नंबर पर डोगरी आती है। चौथे नंबर पर जो है मेरे प्यारे बच्चों डोगरी आती है, जो भारत के लगभग जीरो दशमलव दो एक प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है। तो मैंने आपको बताया कि जो आपकी अनुसूचित भाषाएं हैं, उन अनुसूचित भाषाओं में जो सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है वो हिंदी है। और भारत की कुल आबादी का लगभग तैंतालीस दशमलव छह तीन प्रतिशत भाग जो है वो हिंदी को मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है और आठ दशमलव जीरो तीन प्रतिशत भाग जो है बांग्ला भाषा को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है और छह दशमलव आठ छह प्रतिशत भाग जो है मराठी भाषा को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है और छह दशमलव सात जीरो प्रतिशत भाग जो है वो तेलुगु को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है। जो आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं, उन बाईस भाषाओं में से जो सबसे कम बोली जाने वाली भाषा है वो संस्कृत है और संस्कृत को आज आजकल बहुत कम, ये ना के बराबर जो है बोला जाता है। बोडो को जीरो दशमलव एक दो प्रतिशत लोगों के द्वारा अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग किया जाता है और मणिपुरी को जीरो दशमलव एक पांच प्रतिशत लोगों के द्वारा जो है मातृभाषा के रूप में प्रयोग किया जाता है और जीरो दशमलव दो एक प्रतिशत लोगों के द्वारा डोगरी भाषा को जो है वो अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब अपन बात करेंगे कि अंग्रेजी एक ऐसी भाषा है, अंग्रेजी एक ऐसी भाषा है जिसको आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं किया गया है। इसे आठवीं अनुसूची में, आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं किया गया है, सम्मिलित नहीं किया गया है। मतलब अंग्रेजी भाषा एक ऐसी भाषा है जिसको आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं किया गया है। पर यदि हम दो हज़ार ग्यारह की जनगणना देखें, अगर दो हज़ार ग्यारह की हम जनगणना की बात करें, अगर हम दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के बात करें तो भारत की कुल आबादी का, भारत की कुल आबादी का, भारत की कुल आबादी का जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत भाग ही जो है अंग्रेजी को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है। जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत भाग ही अंग्रेजी भाषा को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है। जो हाहाकार मची हुई है इंग्लिश की ना, तो आप इसी बात से देख लो कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की कुल आबादी का जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत भाग ही जो है अंग्रेजी को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है। और दूसरी बात, अगर हम इसको टोटल में देखें ना तो आपको पता चलेगा कि एक लाख अठहत्तर हजार पांच सौ अट्ठानवे लोगों के द्वारा ही जो अंग्रेजी है उसको मातृभाषा के रूप में भारत में प्रयोग किया जाता है। अब जो आप कहते रहते हैं ना कि हर बात इंग्लिश में हो, हर बात इंग्लिश में हो, तो आप देख लो 2011 की जनगणना यह बताती है कि भारत की कुल आबादी का जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत भाग ही जो है अंग्रेजी को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है। अर्थात भारत की कुल आबादी का एक लाख अठहत्तर हजार पांच सौ अट्ठानवे लोग ही अंग्रेजी को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करते हैं भारत में। ये 2011 की जनगणना बताती है। और हम बात करेंगे कि भारत के कुछ राज्य हैं, जैसे कि मेघालय है, जैसे कि मेघालय है, जैसे कि आपका मेरे प्यारे बच्चों मिजोरम है, जैसे कि आपका अरुणाचल प्रदेश है, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश है, और जैसे कि आपका नागालैंड है। मेरे प्यारे बच्चों, ये भारत के वो राज्य हैं जिनकी राजभाषा जो है वो क्या है, अंग्रेजी है। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे, इसको अच्छे से समझेंगे कि मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, भारत के ये चार राज्य ऐसे हैं जिनकी राजभाषा क्या है, अंग्रेजी है। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए, प्रश्न एग्जाम में कहीं से भी आ जाता है, अगर आपको अच्छी नॉलेज है तो आपको फिर कोई भी टेंशन की जरूरत नहीं है। तो मैंने आपको बताया कि मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, ये भारत के चार राज्य ऐसे हैं जिनकी राजभाषा क्या है, अंग्रेजी है। और यहां से एक फैक्ट और आपको और बता दूं, जैसे कि उत्तराखंड। उत्तराखंड से एक बड़ा शानदार फैक्ट आता है कि उत्तराखंड की राजभाषा के बारे में आता है। यदि हम उत्तराखंड की राजभाषा की बात करें, एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है उत्तराखंड की राजभाषा से कि उत्तराखंड की जो राजभाषा है मेरे प्यारे बच्चों, इसकी प्रथम राजभाषा तो जो है वो हिंदी है, परंतु उत्तराखंड की जो द्वितीय राजभाषा है वो कौन सी है, संस्कृत है। इसको अच्छे से समझ लेना, जब भी आपसे पूछे कि संस्कृत किस राज्य की दूसरी राजकीय भाषा है, तो मेरे प्यारे बच्चों उत्तराखंड की जो प्रथम राजभाषा है वो तो आपकी हिंदी है, जबकि संस्कृत जो है वो वहां की दूसरी राजभाषा है। एक और बात अच्छे से समझ लेना आप, जैसे कि उत्तर प्रदेश, ये भी पूछा हुआ है, उत्तर प्रदेश की जो प्रथम राजभाषा है वो हिंदी है, पर दूसरी जो है वो यहां पर क्या है, उर्दू है। फिर आपका है तेलंगाना।
और तेलंगाना की बात करें तो यहाँ की भी जो पहली राजभाषा है वो क्या है? तेलुगु है। बाकी दूसरी क्या है यहाँ पर जो है मेरे प्यारे बच्चों, उर्दू है। और फिर है आपका बिहार। अगर हम बिहार की बात करेंगे तो हम जानते हैं कि बिहार की जो पहली राजभाषा है वो हिंदी है। बाकी जो दूसरी राजभाषा यहाँ पर है मेरे प्यारे बच्चों वो क्या है? उर्दू है। क्या है? उर्दू है। तो मैंने आपको बताया यहाँ से कई महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जैसे कि एग्जाम में आपसे पूछा हुआ है, ठीक है, ये आपसे पूछे हुए क्वेश्चन से एग्जाम में कि उत्तर प्रदेश की प्रथम राजभाषा क्या है? हिंदी, दूसरी उर्दू। तेलंगाना की प्रथम राजभाषा क्या है? तेलुगु, दूसरी क्या है? उर्दू। बिहार की पहली राजभाषा क्या है? हिंदी, और दूसरी क्या है? उर्दू। तो मैंने आपको क्या बताया मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको बताया, आराम से समझेंगे कि आठवीं अनुसूची जो है इसका संबंध भाषा से है। मूल रूप से इसमें चौदह भाषाएं थी, वर्तमान में इनकी संख्या बाईस है। सबसे पहले इसमें सिंधी भाषा को इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा जोड़ा और इसके बाद तीन भाषाओं को नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी को जो है इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। इसके बाद मैथिली, संथाली, बोडो, डोगरी को जो है बयानवे संविधान संशोधन दो हज़ार तीन के द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। फिर मैंने आपको बताया कि दो हज़ार ग्यारह की जो जनगणना है वो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की जो प्रमुख भाषाएं बताई गई वो एक सौ इक्कीस बताई गई और इन एक सौ इक्कीस भाषाओं को दो भागों में डिवाइड किया गया, एक अनुसूचित भाषाएं और मेरे प्यारे बच्चों एक गैर अनुसूचित भाषाएं। जो आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं इनको साहब अनुसूचित भाषाएं बताया गया है और ये भारत की कुल आबादी का छियानवे दशमलव सात एक प्रतिशत के द्वारा बोली जाती हैं, जबकि जो गैर अनुसूचित भाषाएं हैं वो भारत की कुल आबादी के तीन दशमलव दो नौ प्रतिशत के द्वारा बोली जाती हैं। सर्वाधिक बोली जाने वाली जो गैर अनुसूचित भाषा है वो भीली भाषा है, जो लगभग एक करोड़ लोगों के द्वारा बोली जाती है। दूसरी गोंडी भाषा है जो लगभग उनतीस लाख लोगों के द्वारा भारत में बोली जाती है। जो अनुसूचित भाषाएं हैं बाईस भाषाएं, इन बाईस भाषाओं में से जो सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा है उसको पहले नंबर पर हिंदी आती है, दूसरे पर बांग्ला आती है, तीसरे पर मराठी आती है और चौथे पे जो है तेलुगु आती है। हिंदी जो है वो तैतालीस दशमलव छह एक प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है। जो बांग्ला है वो आठ दशमलव जीरो तीन प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है। जो मराठी है वो छह दशमलव आठ छह प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है। जो तेलुगु भाषा है वो छह दशमलव सात जीरो प्रतिशत लोगों के द्वारा बोली जाती है। सबसे कम बोली जाने वाली जो भाषा है वो संस्कृत है, नगण्य मतलब ना के बराबर लोगों के द्वारा बोली जाती है। दूसरे नंबर पर बोडो है जो जीरो दशमलव एक दो प्रतिशत लोगों के द्वारा ही बोली जाती है। तीसरे नंबर पर मणिपुरी आती है जो लगभग जो है जीरो दशमलव एक पांच प्रतिशत लोगों के द्वारा ही बोली जाती है। फिर डोगरी आती है जो जीरो दशमलव दो एक प्रतिशत लोगों के द्वारा ही बोली जाती है। आठवीं अनुसूची में अंग्रेजी भाषा को सम्मिलित नहीं किया गया है और 2011 की जनगणना कहती है कि भारत की कुल आबादी का जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत भाग ही अंग्रेजी भाषा को मातृभाषा के रूप में या अपनी प्रथम भाषा के रूप में प्रयोग करता है। और लगभग भारत के एक लाख अठहत्तर हजार पांच सौ अट्ठानवे व्यक्ति ही ऐसे हैं जो मातृभाषा के रूप में अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करते हैं। मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड ये भारत के ऐसे राज्य हैं जिनकी राजभाषा क्या है, अंग्रेजी है। परंतु उत्तराखंड भारत का एक ऐसा राज्य है जिसकी प्रथम भाषा तो हिंदी है, परंतु द्वितीय राजभाषा क्या है, उसकी संस्कृत है। फिर मैंने आपको बताया कि उत्तर प्रदेश की प्रथम राजभाषा हिंदी है, दूसरी उर्दू है, तेलंगाना की पहली तेलुगु है, दूसरी उर्दू है, बिहार की पहली हिंदी है और दूसरी क्या है मेरे प्यारे बच्चों, उर्दू है। अब अपन बात करेंगे, अब अपन बात करेंगे शास्त्रीय भाषाओं की। शास्त्रीय भाषाओं की बात करेंगे। अगर हम शास्त्रीय भाषाओं के बारे में बात करें तो मेरे प्यारे बच्चों, साहित्य अकादमी के द्वारा एक समिति बनाई गई। एक साहित्य अकादमी है, साहित्य अकादमी के द्वारा, साहित्य अकादमी के द्वारा जो है एक समिति बनाई गई और साहित्य अकादमी ने जो समिति बनाई, इस समिति की सिफारिश पर, मतलब इस समिति की सिफारिश पर, इस समिति की सिफारिश पर जो है भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा शास्त्रीय भाषाओं के नाम से एक अलग वर्ग बनाया गया। और अब अगर वर्तमान की हम बात करें तो मेरे प्यारे बच्चों, वर्तमान में छह भाषाएं ऐसी हैं, वर्तमान में छह भाषाएं ऐसी हैं जिनको जो है शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। वर्तमान में छह भाषाएं ऐसी हैं जिनको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है, जिसमें से सबसे पहले तमिल को दिया गया था, इसके बाद जो है वो संस्कृत को दिया गया, इसके बाद जो है तेलुगु को दिया गया, फिर जो है मेरे प्यारे बच्चों कन्नड़ को दिया गया, और फिर जो है मलयालम को दिया गया, और इसके बाद जो है मेरे प्यारे बच्चों उड़िया को दिया गया। मतलब मैंने आपको बताया कि साहित्य अकादमी के द्वारा एक समिति बनी और साहित्य अकादमी के द्वारा जो समिति बनी उस समिति की सिफारिश पर भारत सरकार ने यह निर्णय लिया कि शास्त्रीय भाषाओं का एक अलग दर, एक शास्त्रीय भाषाओं का एक अलग वर्ग बनाया जाएगा। और फिर जो है जो अलग वर्ग बनाया उसमें अभी शास्त्रीय भाषाओं के रूप में केवल छह भाषाएं ही जो है दर्ज हैं, अर्थात अभी बाईसवीं अनुसूची जो बाईस भाषाएं हैं आठवीं अनुसूची में, उन बाईस भाषाओं में से केवल छह भाषाएं ऐसी हैं जिनको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। सबसे पहले तमिल को दिया गया, दो हज़ार चार में तमिल को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। संस्कृत को दो हज़ार पांच में संस्कृत भाषा का दर्जा दिया गया। तेलुगु को दो हज़ार आठ में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। कन्नड़ को भी दो हज़ार आठ में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। मलयालम को दो हज़ार तेरह में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया और मेरे प्यारे बच्चों उड़िया को भी दो हज़ार चौदह में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। तो वर्तमान समय में केवल छह भाषाएं ऐसी हैं आठवीं अनुसूची की जिनको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। तो यह है आपकी क्या मेरे प्यारे बच्चों शास्त्रीय भाषा। अब अपन बात करेंगे राजभाषा से संबंधित संवैधानिक प्रावधान। संवैधानिक प्रावधान आराम से समझेंगे आप। अब अपन चर्चा करेंगे राजभाषा से संबंधित संवैधानिक प्रावधान। अब अपन बात करेंगे राजभाषा से संबंधित संवैधानिक प्रावधान की जो है अब अपन यहां पर चर्चा करेंगे। देखिए जो राजभाषा है इसके संबंध में संविधान का एक भाग है सत्रह, और जो संविधान का भाग सत्रह है उसके अंतर्गत अनुच्छेद 343 से 351 तक जो है राजभाषा के संबंध में जो है प्रावधान दिए गए हैं। तो जब भी आपसे पूछे कि संविधान का भाग जो 17 है उसका संबंध किससे है, तो मेरे प्यारे बच्चों जो संविधान का भाग 17 है उसका संबंध जो है राजभाषा से है और इसमें अनुच्छेद 343 से लेकर 351 तक जो है राजभाषा के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं। अगर हम बात करें मेरे प्यारे बच्चों अनुच्छेद 343 की, अनुच्छेद 343 की यदि हम बात करें तो अनुच्छेद 343 क्या कहता है? ये दो मुख्य बातें कहता है अनुच्छेद 343 कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी, कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी, संघ की राजभाषा जो है वो क्या होगी? हिंदी होगी। और जो लिपि है मेरे प्यारे बच्चों वो क्या होगी? देवनागरी होगी। जो लिपि है वो क्या होगी? देवनागरी होगी। ये बात जो बताई गई है वो अनुच्छेद 343 में बताई गई है कि संघ की जो राजभाषा होगी वो हिंदी होगी और जो लिपि होगी मेरे प्यारे बच्चों वो क्या होगी? देवनागरी होगी। और अनुच्छेद 345 क्या कहता है? अनुच्छेद 345 जो बताता है वो कहता है कि जो राज्य है वो राज्य की राजभाषा या जो उनकी राजभाषाएं हैं उनके बारे में जो बताता है वो आर्टिकल नंबर 345 बताता है। जब भी संघ की राजभाषा की बात करेंगे तो आर्टिकल नंबर 343 का उससे संबंध होगा और जब हम राज्य की राजभाषा की बात करेंगे तो उसका संबंध जो होगा वो आर्टिकल नंबर 345 से होगा। अब अपन बात करेंगे सर्वोच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा। सर्वोच्च न्यायालय की, सर्वोच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा, कार्यवाही की भाषा। अगर हम सर्वोच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा की बात करें तो अनुच्छेद 348 में इसके बारे में बताया गया है। तो अनुच्छेद 348 का जो पहला पॉइंट है वो ये कहता है कि सर्वोच्च न्यायालय की कार्यवाही की जो भाषा होगी वो क्या होगी मेरे प्यारे बच्चों? अंग्रेजी होगी। क्या होगी? अंग्रेजी होगी। अब हम बात करेंगे उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा।
उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा, उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा, उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा। तो इसके संबंध में अनुच्छेद 348 क्या कहता है? अनुच्छेद 348 ये कहता है कि उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा जो होगी वो क्या होगी? वो मेरे प्यारे बच्चों अंग्रेजी होगी। ऐसा जो कहता है वो अनुच्छेद 348 कहता है। ध्यान रखना, कई बार एग्जाम में पूछा है कि सर्वोच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा अंग्रेजी है, ये कौन से अनुच्छेद में कहा गया है? तो यह अनुच्छेद 348 में कहा गया है। अब यहां से एक बात और अच्छे से आप समझेंगे, वो क्या समझेंगे? जैसे कि कोई राज्य है और उस राज्य का उच्च न्यायालय है, जैसे कि कोई राज्य है और उस राज्य का उच्च न्यायालय है और उस उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा हिंदी करनी है या राज्य की कोई राजभाषा करनी है, राज्य की जो राजभाषा होगी उसको कार्यवाही भाषा का दर्जा देना है। मैंने आपको कहा कि अनुच्छेद 348 तो यह कहता है कि उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा क्या होगी? अंग्रेजी होगी। पर मैं आपसे यह बताना चाह रहा हूं कि राज्य में जो स्थित उच्च न्यायालय है, यदि उसकी कार्यवाही की भाषा हिंदी करनी हो या उस राज्य की जो राजभाषा है उसको उस उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा का दर्जा देना हो, तो यह अधिकार किसके पास होता है? मेरे प्यारे बच्चों, यह अधिकार जो होता है वो राज्यपाल के पास होता है। किसके पास होता है? राज्यपाल के पास होता है। परंतु राज्यपाल इस अधिकार का प्रयोग करने से पहले पूर्व अनुमति लेगा। क्या लेगा? पूर्व अनुमति लेगा। और साहब ये पूर्व अनुमति किससे लेगा? पूर्व अनुमति जो लेगा मेरे प्यारे बच्चों वो किससे लेगा? वो लेगा राष्ट्रपति से। और राष्ट्रपति से अनुमति लेके राज्यपाल, राज्यपाल उस राज्य के उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा हिंदी या उस राज्य की जो भी राजभाषा होगी उसको वो जो है कार्यवाही की भाषा का दर्जा दे सकता है। तो मैंने आपको क्या बताया? मैंने आपको बताया कि सर्वोच्च न्यायालय की जो कार्यवाही की भाषा होती है वो अंग्रेजी होती है। ऐसा जो बताया गया है वो अनुच्छेद 348 एक में बताया गया है। उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा जो होगी वो क्या होगी? वह भी अंग्रेजी होगी। और ऐसा जो बताया गया है वो अनुच्छेद 348 एक में बताया गया है। अब सवाल यह उठता है कि यदि किसी राज्य के उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा का दर्जा हिंदी या उस राज्य की किसी राजभाषा को दिया जाए तो यह कौन कर सकता है? तो यह अधिकार जो होता है अनुच्छेद 348 दो के तहत उस राज्य के राज्यपाल को होता है, परंतु राज्यपाल इस शक्ति का प्रयोग जो करेगा, इससे पहले उसे पूर्व अनुमति लेनी पड़ेगी किससे? राष्ट्रपति से। यदि राज्यपाल राष्ट्रपति से अनुमति ले ले तो राज्यपाल को यह अधिकार है कि हिंदी को या उस राज्य की राजभाषा को वह उस उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा का दर्जा दे सकता है। अब अपन बात करेंगे संसद की कार्यवाही की भाषा। संसद की कार्यवाही की भाषा, अगर संसद की हम कार्यवाही की भाषा की बात करें, यह भी एग्जाम में पूछा है मेरे प्यारे बच्चों। देखिए सबके सब वो क्वेश्चंस हैं ये जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। संसद की कार्यवाही की भाषा, अगर हम संसद की कार्यवाही की भाषा के बारे में बात करें तो अनुच्छेद है 120। अनुच्छेद 120 ये कहता है कि संसद की कार्यवाही की भाषा जो होगी मेरे प्यारे बच्चों, या तो हिंदी और क्या होगी, अंग्रेजी होगी। क्या होगी? हिंदी होगी या क्या होगी मेरे प्यारे बच्चों, अंग्रेजी होगी। या तो हिंदी होगी, हिंदी और क्या होगी, अंग्रेजी होगी। ऐसा अनुच्छेद कौन कहता है? 120 कहता है। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि यदि संसद में कोई सदस्य, यदि संसद में कोई सदस्य अपनी मातृभाषा में बोलना चाहे, अपनी मातृभाषा में बोलना चाहे तो क्या बोल सकता है या नहीं बोल सकता है? तो मेरे प्यारे बच्चों, इसका प्रावधान किया गया है कि यदि संसद का कोई सदस्य अपनी मातृभाषा में अपने विचार व्यक्त करना चाहता है तो वह अपनी मातृभाषा में विचार व्यक्त कर सकता है। पर इसके लिए अगर वो लोकसभा में व्यक्त करना चाहता है तो इसकी अनुमति किससे लेनी पड़ेगी? लोकसभा अध्यक्ष से। लोकसभा अध्यक्ष से। और अगर लोकसभा अध्यक्ष नहीं है तो पीठासीन अधिकारी से। और अगर वो राज्यसभा में अपनी मातृभाषा में बोलना चाहता है, अगर वो राज्यसभा में अपनी मातृभाषा में बोलना चाहता है तो बोल सकता है, पर इसकी अनुमति उसे लेनी पड़ेगी किससे? सभापति से। और अगर सभापति नहीं है तो पीठासीन अधिकारी से।
पीठासीन अधिकारी से। तो मैंने आपको बताया कि साहब सर्वोच्च न्यायालय की जो कार्यवाही की भाषा है वो अनुच्छेद 348 के तहत अंग्रेजी है। जो उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा है वो अनुच्छेद 348 के तहत क्या है साहब? अंग्रेजी है। परंतु अनुच्छेद 348 का सेकंड पॉइंट यह कहता है कि राज्य के राज्यपाल को यह अधिकार है कि वह राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेकर हिंदी को या उस राज्य की किसी राजभाषा को उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा का दर्जा दे सकता है। संसद की कार्यवाही की भाषा क्या होगी? तो अनुच्छेद 120 कहता है हिंदी तथा अंग्रेजी। और यहां पर यह भी बताया गया है कि संसद का यदि कोई सदस्य अपनी मातृभाषा में अपने विचारों को अभिव्यक्त करना चाहे, आप समझ लें कि कोई बंगला, पश्चिम बंगाल का कोई व्यक्ति है, उसे हिंदी नहीं आती, उसे अंग्रेजी नहीं आती, अंग्रेजी नहीं आती, तो वह बांग्ला भाषा में अपने विचार रख सकता है। कोई महाराष्ट्र का व्यक्ति है, उसको हिंदी नहीं आती, उसको अंग्रेजी नहीं आती, तो वह मराठी भाषा में अपने विचार रख सकता है। तो वह अपनी मातृभाषा में अपने विचार रख सकता है, परंतु यदि वह अपने विचार लोकसभा में रखना चाहता है तो इसकी उसे अनुमति लेनी पड़ेगी। किससे? लोकसभा अध्यक्ष। अगर लोकसभा अध्यक्ष नहीं है तो पीठासीन अधिकारी से। और यदि वो राज्यसभा में अपने विचार रखना चाहता है अपनी मातृभाषा में, तो वह रख सकता है। इसकी अनुमति किससे लेनी पड़ेगी? तो इसकी अनुमति लेनी पड़ेगी उससे, राज्यसभा के सभापति से। और यदि वो नहीं है तो किससे मेरे प्यारे बच्चों? पीठासीन अधिकारी से। यदि हम बात करें राज्यों के विधानमंडल की, राज्यों के विधानमंडल की कार्यवाही की भाषा, तो इसके संबंध में जो बताया गया है वो अनुच्छेद 210 में बताया गया है। अनुच्छेद 210 में बताया गया है कि किसी राज्य के विधानमंडल की कार्यवाही की भाषा हिंदी हो सकती है, अंग्रेजी या राज्य की राजभाषा। तो जब भी आपको बताया जाए कि विधानमंडल की कार्यवाही की भाषा जो होगी वो कौन से अनुच्छेद में बताई गई है, तो मेरे प्यारे बच्चों इसको अनुच्छेद 210 में बताया गया है। किसमें बताया गया है? अनुच्छेद 210 में बताया गया है। अब सवाल ये उठता है कि भाषा के बारे में और कौन से अनुच्छेद है जिनमें बताया गया है? तो मेरे प्यारे बच्चों एक अनुच्छेद है 29, आपको समझना पड़ेगा। एक अनुच्छेद है 29, और अनुच्छेद 29 क्या कहता है कि भारत में रहने वाले प्रत्येक नागरिक को, कि भारत के प्रत्येक नागरिक को, कि भारत के प्रत्येक नागरिक को, अनुच्छेद 29 ये कहता है कि भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा, भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा, लिपि व संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार है। बनाए रखने का क्या है मेरे प्यारे बच्चों? अधिकार है। तो मैंने आपको बताया कि अनुच्छेद 29 ये कह रहा है कि भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा, अपनी लिपि व संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार है। और अनुच्छेद 29 ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति को, भारत के किसी भी व्यक्ति को किसी भी शिक्षण संस्थान में, किसी भी शिक्षण संस्थान में धर्म, जाति, मूल वंश तथा भाषा के आधार पर, भाषा के आधार पर प्रवेश लेने से नहीं रोका जा सकता, प्रवेश लेने से नहीं रोका जा सकता, नहीं रोका जा सकता, नहीं रोका जा सकता। तो मैंने आपको बताया कि अनुच्छेद 29 में भी भाषा के बारे में बताया गया है। और अनुच्छेद 29 क्या कहता है मेरे प्यारे बच्चों? अनुच्छेद 29 ये कहता है कि भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा, लिपि व संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार है। उसकी जो भाषा है उस भाषा को वो बनाए रख सकता है, उसको यह अधिकार भारत का संविधान देता है और भारत का संविधान यह अधिकार उसका फंडामेंटल राइट घोषित करता है, क्योंकि अनुच्छेद 29 में यह बात बताई गई है। और किसी भी व्यक्ति को किसी भी संस्थान में इस आधार पर प्रवेश लेने से नहीं रोका जा सकता। कौन-कौन से आधार पर? धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, मूलवंश के आधार पर और भाषा के आधार पर। तो भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा को बनाए रखने का अधिकार है और भारत के प्रत्येक नागरिक को किसी भी शिक्षण संस्थान में प्रवेश लेने का अधिकार है, उसकी भाषा के आधार पर प्रवेश लेने से नहीं रोका जा सकता। यह बात जो बताई गई है वो कहां बताई गई है? अनुच्छेद 29 में बताई गई है। कहां बताई गई है मेरे प्यारे बच्चों? अनुच्छेद 29 में बताई गई है। यदि हम एक और देखें तो एक अनुच्छेद 30 है।
अनुच्छेद 30 है। अनुच्छेद 30 ये कहता है कि भारत में जो अल्पसंख्यक हैं, भारत में जो अल्पसंख्यक हैं, भारत में जो अल्पसंख्यक हैं और भारत में जो अल्पसंख्यक होते हैं वो दो आधारों पर होते हैं, एक तो भाषा के आधार पर और एक धर्म के आधार पर। तो भाषा में, भारत में जो भाषा के आधार पर अल्पसंख्यक हैं या भारत में जो धर्म के आधार पर अल्पसंख्यक हैं, उन्हें अपनी शिक्षण संस्थानों की स्थापना का अधिकार है। उन्हें अपनी शिक्षण संस्थानों, शिक्षण संस्थानों की स्थापना व प्रशासन का अधिकार है। क्या है? प्रशासन का अधिकार है। तो यहां पर भी बताया गया कि भारत में जो अल्पसंख्यक होंगे वो भाषा के आधार पर भी हो सकते हैं और वो धर्म के आधार पर भी हो सकते हैं, और ऐसे अल्पसंख्यक समुदाय के व्यक्तियों को अपनी मनपसंद की शिक्षण संस्थानों की स्थापना करने का अधिकार, प्रशासन करने का अधिकार है, और भारत सरकार इनसे किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करेगी। यह जो बताया गया है वो अनुच्छेद 30 में बताया गया है। एक अनुच्छेद और है मेरे प्यारे बच्चों, और यह अनुच्छेद है 350 ए, और यह अनुच्छेद है 350 ए। और अनुच्छेद 350 ए क्या कहता है मेरे प्यारे बच्चों? अनुच्छेद 350 ये कहता है कि राज्य तथा राज्य के भीतर प्रत्येक पदाधिकारी, राज्य तथा राज्य के भीतर प्रत्येक पद प्राधिकारी, राज्य के अंदर जो भाषाई अल्पसंख्यक होंगे, जो भाषाई अल्पसंख्यक होंगे, उन भाषाई अल्पसंख्यकों के बालकों को प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में उपलब्ध कराने का प्रयास करेंगे, मातृभाषा में उपलब्ध कराने का प्रयास करेंगे। तो अनुच्छेद 350 ये कहता है कि राज्य तथा राज्य के भीतर प्रत्येक पदाधिकारी का यह कर्तव्य होगा कि वह अपने राज्य के अंदर जो भाषाई आधार पर अल्पसंख्यक हैं उनके बच्चों को प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा दिलाने की व्यवस्था करने का प्रयास करें। अर्थात भाषाई आधार पर जो अल्पसंख्यक होंगे उनके बच्चों को मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रयास करेंगे। कौन? राज्य। ऐसा जो कहा गया है वो आर्टिकल नंबर 350 ए में कहा गया है। और एक अनुच्छेद और है।
और यह अनुच्छेद है 351। और अनुच्छेद 351 क्या कहता है मेरे प्यारे बच्चों? अनुच्छेद 351 ये कहता है, अनुच्छेद 351 क्या कहता है? अनुच्छेद 351 ये कहता है कि हिंदी भाषा के विकास के लिए उपबंध, हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश जो बताए गए हैं वो कहां बताए गए हैं? अनुच्छेद 351 में बताए गए हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि यह था आपका राजभाषा का संवैधानिक विकास। आराम से समझेंगे। देखिए क्वेश्चन बहुत सारे हैं पर समझना अच्छे से है, तभी तो आप एग्जाम में सफल हो पाएंगे। अब थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे और विस्तार से नहीं पढ़ेंगे तो फिर दिक्कत आएगी। इसलिए मैं यहाँ पर आपको हर एक टॉपिक लेके आ रहा हूं और इस टॉपिक से आप जो है एग्जाम में आने वाला कोई भी क्वेश्चन, अगर भाषा से क्वेश्चन आया तो आपका बचकर नहीं जाएगा। देखिए मैंने आपको बताया कि राजभाषा से संबंधित जो संवैधानिक प्रावधान है वो संविधान के भाग 17 में दिए गए हैं और संविधान के भाग 17 में यह जो बताए गए हैं वो अनुच्छेद 343 से 351 तक बताए गए हैं। अनुच्छेद 343 क्या कहता है? अनुच्छेद 343 ये कहता है कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी व लिपि क्या होगी? देवनागरी होगी। और अनुच्छेद 345 जो है वो राज्य की राजभाषा या उनकी जो अन्य राजभाषाएं हैं उनके बारे में जो है इसमें बताया गया है। सर्वोच्च न्यायालय की कार्यकारी भाषा क्या होगी? तो अनुच्छेद 348 के तहत अंग्रेजी होगी। और उच्च न्यायालय की कार्यकारी भाषा क्या होगी? तो अनुच्छेद 348 के तहत अंग्रेजी होगी। संसद की कार्यवाही की भाषा क्या होगी? तो अनुच्छेद 120 के तहत हिंदी या अंग्रेजी होगी। परंतु यदि संसद का कोई सदस्य अपनी मातृभाषा में बोलना चाहे तो वह बोल सकता है, परंतु उसे लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा में सभापति की अनुमति लेनी पड़ेगी और उनकी अनुमति से वह अपनी मातृभाषा में अपने विचारों को रख सकता है। विधानमंडल की कार्यवाही की भाषा के बारे में अनुच्छेद जो है 210 में बताया गया है। और अनुच्छेद 29 क्या कहता है? अनुच्छेद 29 ये कहता है कि भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा, लिपि व संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार है और कोई भी व्यक्ति किसी भी संस्थान में प्रवेश ले सकता है, उसको धर्म, जाति, मूलवंश व भाषा के आधार पर प्रवेश लेने से नहीं रोका जा सकता। ऐसा जो कहता है वो अनुच्छेद 29 कहता है। अनुच्छेद 30 ये कहता है कि भारत में जो अल्पसंख्यक होते हैं वो भाषा व धर्म के आधार पर होते हैं और ऐसे अल्पसंख्यक समुदाय के व्यक्तियों को अपनी शिक्षण संस्थानों की स्थापना व प्रशासन करने का अधिकार है। और अनुच्छेद 350 ये कहता है कि जो भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के बच्चे हैं इनको अपनी मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने का राज्य क्या करेगा? प्रयास करेगा। और अनुच्छेद 351 हिंदी भाषा के विकास के लिए जो है निर्देश देने की बातें करता है। ये बात जो की गई है वो अनुच्छेद 351 में की गई है। अब अपन बात करेंगे आगे की।
अब अपन बात करेंगे, एक है राजभाषा आयोग। राजभाषा आयोग, पहली बात समझ लेना कि राजभाषा आयोग एक संवैधानिक आयोग है। जो राजभाषा आयोग है मेरे प्यारे बच्चों, यह एक संवैधानिक आयोग है। राजभाषा आयोग जो है एक संवैधानिक आयोग है। और अच्छे से समझ लेना कि वह हर एक चीज संवैधानिक है जिसके बारे में प्रावधान भारतीय संविधान में दिया गया है। तो राजभाषा आयोग एक संवैधानिक आयोग है, क्योंकि राजभाषा आयोग के बारे में प्रावधान भारतीय संविधान में दिए गए हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 344, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 344 ये कहता है कि राष्ट्रपति, ये कहता है मेरे प्यारे बच्चों, राष्ट्रपति संविधान के प्रारंभ के 5 वर्ष के बाद और उसके बाद और उसके बाद प्रत्येक 10 वर्ष की समाप्ति पर, प्रत्येक 10 वर्ष की समाप्ति पर एक राजभाषा आयोग का गठन करेंगे। तो राजभाषा आयोग का जो गठन है वह किसके द्वारा किया जाएगा? वह जो है साहब राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा। ऐसा जो बताया गया है वो अनुच्छेद 344 में बताया गया है। तो मैंने आपको बताया कि साहब जो राजभाषा आयोग है यह एक संवैधानिक आयोग है और इस संवैधानिक आयोग का गठन अनुच्छेद 344 के तहत कौन करेगा? तो इसका गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा। अनुच्छेद 344 ये कह रहा है कि संविधान के प्रारंभ होने के 5 वर्ष के पश्चात और फिर उसके बाद प्रत्येक 10 वर्ष की समाप्ति पर भारत के राष्ट्रपति के द्वारा एक राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा। तो राजभाषा आयोग एक संवैधानिक आयोग है। राजभाषा आयोग का गठन अनुच्छेद 344 के तहत किया जाता है और राजभाषा आयोग का गठन कौन करता है? इसका गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। दूसरी बात, जो राजभाषा आयोग है, अगर इसमें हम कुल सदस्यों की बात करें तो मेरे प्यारे बच्चों, राजभाषा आयोग के यदि हम कुल सदस्यों की बात करें तो इसमें एक अध्यक्ष होता है, इसमें एक अध्यक्ष होता है और इसमें 22 अन्य सदस्य होते हैं।
और जो 22 अन्य सदस्य होते हैं इन सबको जो है आठवीं अनुसूची जो हमारी संविधान में है, उस आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं उन 22 भाषाओं से एक-एक सदस्य जो है इसमें जो है लिया जाता है। तो उन मतलब जो 22 सदस्य हैं, इन 22 सदस्य वो हैं जिनको आठवीं अनुसूची में जो 22 उल्लेखित भाषाएं हैं उनका अनुभव होता है। तो ऐसे 22 सदस्यों को जो है इसका सदस्य बनाया जाता है। दूसरी बात है, ये कौन से मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? तो मेरे प्यारे बच्चों, यह गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। यह जो कार्य करता है वो किसके अधीन कार्य करता है? तो मेरे प्यारे बच्चों, ये गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। कौन सा आपका? राजभाषा आयोग। कौन सा आपका? राजभाषा आयोग। तो मैंने आपको बताया कि राजभाषा आयोग एक संवैधानिक आयोग है जिसका गठन अनुच्छेद 344 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। इसमें कुल सदस्य जो होते हैं, इसमें एक अध्यक्ष होता है और 22 अन्य सदस्य होते हैं। और जो राजभाषा आयोग है वो गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। अगर हम बात करें कि प्रथम राजभाषा आयोग, जो प्रथम राजभाषा आयोग है, जो प्रथम राजभाषा आयोग है, उस प्रथम राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया? तो 1955 में किया गया। और उस समय इसके अध्यक्ष कौन थे? तो थे बीजी खरे। बीजी खरे जो थे वो क्या थे मेरे प्यारे बच्चों? इसके अध्यक्ष थे किसके? प्रथम राजभाषा आयोग के। तो मैंने बताया कि प्रथम राजभाषा आयोग का जो गठन किया गया वो 1955 में किया गया। अध्यक्ष कौन थे? बीजी खेर। कौन थे मेरे प्यारे बच्चों? बीजी खेर जो थे वो क्या थे? इसके अध्यक्ष थे। और इसी प्रथम राजभाषा आयोग की सिफारिश के आधार पर, इसी प्रथम राजभाषा आयोग की सिफारिश के आधार पर, सिफारिश के आधार पर, सिफारिश के आधार पर, इसी राजभाषा आयोग की सिफारिश के आधार पर राजभाषा अधिनियम बनाया गया संसद के द्वारा। इसी राजभाषा आयोग की सिफारिश के आधार पर संसद के द्वारा।
संसद के द्वारा राजभाषा अधिनियम, राजभाषा अधिनियम, राजभाषा अधिनियम 1963 बनाया गया। राजभाषा अधिनियम क्या बनाया गया मेरे प्यारे बच्चों? राजभाषा अधिनियम 1963 बनाया गया। दूसरी बात, राजभाषा आयोग की जो भी सिफारिशें होंगी, राजभाषा आयोग, राजभाषा आयोग की जो भी सिफारिशें होंगी, राजभाषा आयोग जो भी सिफारिश देगा, जो भी सिफारिश करेगा, इन सिफारिशों की समीक्षा होगी। और इन सिफारिशों की समीक्षा कौन करेगा? तो इन सिफारिशों की समीक्षा एक समिति करेगी। क्या करेगी? एक संसदीय समिति करेगी। और उस समिति में जो होंगे, क्या होंगे मेरे प्यारे बच्चों? कुल 30 सदस्य होंगे। 30 सदस्यों में से जो 20 सदस्य होंगे वो तो लोकसभा से आएंगे, और जो उसमें 10 सदस्य होंगे, वो 10 सदस्य जो आएंगे मेरे प्यारे बच्चों, वो कहां से आएंगे? राज्यसभा से आएंगे। और फिर इस समिति के द्वारा, राजभाषा आयोग के द्वारा जो भी सिफारिशें दी जाएंगी उनकी समीक्षा की जाएगी। और समीक्षा करने के बाद ये समिति जो है उसकी रिपोर्ट किसको सौंपेगी? राष्ट्रपति को सौंपेगी। किसको सौंपेगी? राष्ट्रपति को सौंपेगी। और राजभाषा से संबंधित कोई अधिनियम बने या कोई भी संशोधन करना पड़े तो वो संशोधन या वो कोई भी नया अधिनियम अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत जब तक नहीं बनाया जा सकता, अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत जब तक नहीं बनाया जा सकता, जब तक कि राष्ट्रपति इस संसदीय समिति के द्वारा दी गई प्रतिवेदन रिपोर्ट पर विचार ना कर ले। अर्थात राजभाषा से संबंधित यदि कोई अधिनियम बनाना है, राजभाषा में यदि कोई संशोधन करना है, तो वो संशोधन जब तक नहीं होगा जब तक ये समिति उसकी समीक्षा ना कर ले, राष्ट्रपति को प्रतिवेदन ना दे दे और राष्ट्रपति उस प्रतिवेदन पर विचार ना कर ले, उसी के बाद जो है आप कोई अधिनियम बना सकते हैं या आप कोई संशोधन कर सकते हैं। तो प्रथम राजभाषा आयोग का गठन 1955 में किया गया। अध्यक्ष कौन थे? बीजी खैर थे। और इसकी सिफारिश के आधार पर ही राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ बनाया गया। फिर मैंने बताया कि राजभाषा आयोग की जो भी सिफारिशें होंगी उसकी समीक्षा करती है एक समिति। उस समिति में 30 सदस्य होते हैं, 20 लोकसभा से और 10 राज्यसभा से। ये समिति समीक्षा करने के बाद अपना प्रतिवेदन राष्ट्रपति को देती है, राष्ट्रपति उस पर विचार करता है और उसी के बाद जो है कोई अधिनियम बन सकता है या कोई भी राजभाषा से संबंधित संशोधन हो सकता है। तो ये तो किसके बारे में था? ये राजभाषा आयोग के बारे में। मैं एक बात आपको और बता दूं, एक राजभाषा विभाग भी है, ये भी कभी आपसे एग्जाम में पूछ ले तब आप इसको भी जो है बता देना।
एक राजभाषा विभाग भी है, एक राजभाषा विभाग भी है। तो इससे दो ही क्वेश्चन पूछ सकता है राजभाषा विभाग से मेरे प्यारे बच्चों कि जो राजभाषा विभाग है इसकी स्थापना कब हुई? तो मेरे प्यारे बच्चों इसकी स्थापना जो हुई है वो 1975 में हुई है। और जो राजभाषा विभाग है वो कौन से मंत्रालय के अधीन है? तो मेरे प्यारे बच्चों यह जो है गृह मंत्रालय के अधीन है। किसके अधीन है? गृह मंत्रालय के अधीन है। तो यह था आपके राजभाषा आयोग या राजभाषा विभाग के बारे में। एक बार देखेंगे आराम से। मैंने आपको बताया कि साहब जो राजभाषा आयोग है वह एक संवैधानिक आयोग है। कैसा आयोग है? संवैधानिक आयोग है। और इसका जो गठन किया जाता है वो अनुच्छेद 344 के तहत किया जाता है। इसका गठन करने का जो अधिकार है वो राष्ट्रपति के पास है। और ये बताया गया है कि संविधान के प्रारंभ होने के 5 वर्ष के बाद और उसके बाद प्रत्येक 10 वर्ष की समाप्ति पर जो है एक राजभाषा आयोग का गठन किया जाएगा। इसमें कुल सदस्य जो होंगे वो एक अध्यक्ष होगा, वो 22 अन्य सदस्य होंगे। और ये किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? तो यह गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। जो प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया गया था वो 1955 में किया गया और किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो बीजी खैर की अध्यक्षता में किया गया। और इस राजभाषा आयोग की सिफारिश के आधार पर ही राजभाषा अधिनियम 1963 बना था। और मैंने आपको बताया कि राजभाषा आयोग के द्वारा जो भी सिफारिशें दी जाएंगी उसकी समीक्षा एक समिति करेगी और उस समिति में 30 सदस्य होंगे, जिसमें से 20 सदस्य लोकसभा से और 10 सदस्य राज्यसभा से। ये समिति समीक्षा करने के बाद अपना प्रतिवेदन राष्ट्रपति को देगी। और अनुच्छेद 249 ये कहता है कि इस प्रतिवेदन पर राष्ट्रपति जब तक विचार न कर लें तब तक राजभाषा से संबंधित ना तो कोई अधिनियम बन सकता है ना कोई संशोधन हो सकता है। फिर मैंने बताया कि राजभाषा विभाग भी है जिसकी स्थापना 1955 में की गई है और यह गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। अब कुछ छोटे-छोटे टॉपिक भी हैं जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो आठवीं अनुसूची में जो दर्ज भाषाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं ये भी पूछ लेता है। तो एक है मेरे प्यारे बच्चों असमिया, एक है असमिया, एक है दूसरी है बांग्ला, तीसरी है बोडो, चौथी है डोगरी, पांचवी है गुजराती, छह है हिंदी, सात है कन्नड़, आठ है कश्मीरी, नौ है कोंकणी, दस है मैथिली, ग्यारह है मलयालम, बारह है मणिपुरी, तेरह है मराठी, चौदह है नेपाली, पंद्रह उड़िया, सोलह पंजाबी, सत्रह संस्कृत, अठारह संथाली, उन्नीस सिंधी, बीस तमिल, इक्कीस तेलुगु और बाईस उर्दू। तो ये बाईस भाषाएं हैं जो आपकी आठवीं अनुसूची में दर्ज हैं।
यदि हम बात करें कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो हम सब ये लोग जानते हैं कि हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है। यदि हमसे पूछा जाए कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो मेरे प्यारे बच्चों विश्व हिंदी दिवस जो है वो प्रत्येक वर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कब मनाया गया था तो मेरे प्यारे बच्चों ये 1975 में मनाया गया था। केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पर है तो हम सब जानते हैं जो केंद्रीय हिंदी संस्थान है इसका जो हेडक्वार्टर है वो आगरा में है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो आगरा में है। और जो केंद्रीय हिंदी संस्थान है ये जिस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है वो है मानव संसाधन विकास मंत्रालय। ये जो है मानव संसाधन मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीन जो है यह कार्य करता है। जो विश्व हिंदी सचिवालय है वो कहाँ पर है तो हम सब जानते हैं ये मॉरिशस में है। कहाँ पर है ये? मॉरिशस में है। हिंदी का जो पहला अखबार था वो उदंत मार्तंड था। और हम ये जानते हैं कि पंडित जुगल किशोर शर्मा के द्वारा जो है, जुगल किशोर शर्मा के द्वारा जो है 30 मई 1826 को ये कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था। हिंदी में जो लिखित प्रथम महाकाव्य है वो पृथ्वीराज रासो है। वो जो मेरे प्यारे बच्चों पृथ्वीराज रासो है, पृथ्वीराज रासो है जिसको चंद्रबरदाई ने लिखा था, चंद्रबरदाई ने लिखा था। हिंदी का अध्ययन कराने वाला जो प्रथम विश्वविद्यालय है वो कोलकाता विश्वविद्यालय है। वो कौन सा है मेरे प्यारे बच्चों? कोलकाता विश्वविद्यालय है। इसके द्वारा जो है हिंदी में अध्ययन कराया जाता है, सर्वप्रथम कराया गया था कोलकाता विश्वविद्यालय। हिंदी में निर्णय देने वाले प्रथम न्यायाधीश कौन है? तो ये हैं आपके प्रेम शंकर गुप्त। इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे प्रेम शंकर गुप्त। तो ये प्रथम न्यायाधीश थे जिनके द्वारा जो है हिंदी में निर्णय दिया गया था। लोकसभा में सबसे पहले हिंदी में संबोधन किसने किया? तो एन एल शर्मा के द्वारा किया गया था। एन एल शर्मा थे राजस्थान के सीकर से सांसद, राम राज्य परिषद पार्टी से आते थे और उनके द्वारा सबसे पहले लोकसभा में हिंदी में संबोधन किया गया था उन्नीस सौ बावन में। हिंदी में संयुक्त राष्ट्र संघ में भाषण देने वाले जो प्रथम राजनयिक थे वो अटल बिहारी वाजपेयी थे। कौन थे मेरे प्यारे बच्चों? अटल बिहारी वाजपेयी थे और उन्हीं के द्वारा जो है वहां पर हिंदी में भाषण दिया गया था। हिंदी का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करें तो यह जो है सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था। सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था।
सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था उनकी पुस्तक चिदम्बरा के लिए, चिदम्बरा, चिदम्बरा के लिए। और जो हिंदी का प्रथम चलचित्र है वो राजा हरीशचंद्र है, राजा हरीशचंद्र है वो, राजा हरीशचंद्र। हिंदी की पहली बोलती फिल्म जो थी वो आलम आर, आलम आरा थी। और हिंदी का जो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय है वो महात्मा गांधी, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय है। और यह आपके वर्धा महाराष्ट्र में है। ये वर्धा कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। तो ये थी आपकी आज की क्लास और इसमें ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं मेरे प्यारे बच्चों जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ऐसे बहुत से क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। एक बार छोटा सा रिवीजन कर लेंगे और फिर अपनी क्लास जो है इसी के साथ जो है शानदार तरीके से समाप्त हो जाएगी। तो हम सब जानते हैं कि आठवीं अनुसूची का संबंध किससे है? भाषा से है। किससे है साहब? भाषा से है। मूल रूप से कितनी भाषाएं थी? तो चौदह भाषाएं थी। वर्तमान में कितनी है? तो वर्तमान में बाईस है। सबसे पहले किस भाषा को जोड़ा गया? तो सिंधी भाषा को जोड़ा गया। संशोधन कौन सा था? इक्कीसवां था। इसके बाद नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी को जोड़ा गया और संशोधन कौन सा था? इकहत्तरवां था। इसके बाद मैथिली, संथाली, बोडो, डोगरी को जोड़ा गया और संशोधन कौन सा था? बयानवे था। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जो प्रमुख भाषाएं थीं भारत में वो एक सौ इक्कीस थीं। उनको दो भागों में बांट दिया गया, अनुसूचित भाषाएं और गैर अनुसूचित भाषाएं। जो आठवीं अनुसूची की बाईस भाषाएं थीं उनको जो है अनुसूचित भाषाएं बताया गया है। बाकी के अलावा जो है वो कैसी हैं? गैर अनुसूचित भाषाएं हैं। अनुसूचित जो बाईस भाषाएं हैं उनमें सबसे ज्यादा हिंदी, फिर बांग्ला, फिर मराठी, फिर तेलुगु, व जो सबसे कम बोली जाती हैं वो संस्कृत, बोडो, मणिपुरी और डोगरी। अंग्रेजी भाषा को आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं किया गया है और दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की कुल आबादी का जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत भाग ही जो है अंग्रेजी को अपनी मातृभाषा के रूप में प्रयोग करता है। मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड ऐसे राज्य हैं जिनकी राजभाषा अंग्रेजी है और उत्तराखंड ऐसा राज्य है जिसकी राजभाषा हिंदी व दूसरी क्या है? संस्कृत है। उत्तर प्रदेश की पहली हिंदी, दूसरी उर्दू, तेलंगाना की पहली तेलुगु, दूसरी उर्दू और बिहार की पहली हिंदी व दूसरी जो है वो क्या है? उर्दू राजभाषा है।
शास्त्रीय भाषाएं जो हैं वो वर्तमान में छह हैं। एक है तमिल, दूसरी संस्कृत, तीसरी तेलुगु, चौथी कन्नड़, पांचवी मलयालम और छठी क्या है मेरे प्यारे बच्चों, उड़िया है। राजभाषा से संबंधित प्रावधान जो है वो संविधान के भाग 17 में अनुच्छेद 343 से 351 तक दिए गए हैं। और अनुच्छेद 343 ये कहता है कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी व लिपि क्या होगी, देवनागरी होगी। और अनुच्छेद 345 जो है वो राज्य की राजभाषा के बारे में चर्चा करता है। सर्वोच्च न्यायालय की भाषा अनुच्छेद 348 के तहत अंग्रेजी होगी और उच्च न्यायालय की कार्यवाही की भाषा अनुच्छेद 348 के तहत अंग्रेजी होगी। संसद की कार्यवाही की भाषा अनुच्छेद 120 के तहत हिंदी व अंग्रेजी होगी और विधानमंडल की कार्यवाही की भाषा अनुच्छेद 210 के तहत हिंदी, अंग्रेजी या राज्य की कोई राजभाषा हो सकती है। फिर मैंने आपको बताया मेरे प्यारे बच्चों कि राजभाषा आयोग एक संवैधानिक आयोग है। अनुच्छेद 344 के तहत इसका गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा। इसमें एक अध्यक्ष व 22 अन्य सदस्य होते हैं और ये गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। प्रथम राजभाषा आयोग का गठन 1955 में बीजी खैर की अध्यक्षता में किया गया था और राजभाषा विभाग की स्थापना 1975 में की गई और राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। आठवीं अनुसूची में जो उल्लेखित 22 भाषाएं वो सब मैंने यहां पर आपको बता दी। फिर मैंने आपको बताया कि हिंदी दिवस 14 सितंबर, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन 1975 में, केंद्रीय हिंदी संस्थान का मुख्यालय आगरा में, विश्व हिंदी सचिवालय जो है वो मॉरिशस में है, हिंदी का पहला अखबार उदंत मार्तंड, हिंदी में लिखित प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो, हिंदी का अध्ययन कराने वाला प्रथम विश्वविद्यालय कोलकाता विश्वविद्यालय और हिंदी में निर्णय देने वाला उच्च न्यायालय का प्रथम न्यायाधीश तो प्रेम शंकर गुप्त और लोकसभा में सबसे पहले हिंदी में जो संबोधन किया वो एन एल शर्मा ने किया, जो राजस्थान के सीकर से सांसद थे। संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में संबोधन जो है अटल बिहारी वाजपेयी ने किया और हिंदी का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा के लिए मिला। हिंदी का प्रथम चलचित्र राजा हरिश्चंद्र है। हिंदी की पहली बोलती फिल्म आलम आरा है, आलम आरा है, क्या है, आलम आरा है। और हिंदी का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय जो है वो महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय है, जो महाराष्ट्र के वर्धा में स्थापित किया गया था। तो इसी के साथ अपनी आज की क्लास समाप्त होती है। कल 10 बजे फिर मिलेंगे एक शानदार जीएस का टॉपिक लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।